नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel बनी ब्रिलियंस पर और मैं आपका साथी मोतीलाल। हम डिस्कस करेंगे हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। इससे पहले हमने जो है इसके वीडियोस बना रखे हैं। हम मिक्स क्वेश्चन भी डिस्कस कर रहे हैं इसमें। मिक्स क्वेश्चन मतलब हिंदी के वह क्वेश्चन जो विभिन्न एग्जामों पे पूछे जाते हैं वो वाले, और टॉपिक वाइज भी हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चंस को, और जो टॉपिक है उसको भी हम डिस्कस करते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए, और इस वीडियो को भी आप लास्ट तक ज़रूर देखिए ताकि आपको जो है पता लगे आप 20 में से आज इस वीडियो में जो है 25 क्वेश्चन रहने वाले हैं, तो 25 में से कितने क्वेश्चन ठीक पर ठीक कर पा रहे हैं आप, वो आप मुझे अंत अंत में ज़रूर बताइएगा। आइए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं माँ सरस्वती का नाम लेकर के। इसमें हमारे पास पहला क्वेश्चन है, अपने ही कुल का नाश करने वाला व्यक्ति वाक्यांश वाक्यांश के लिए एक शब्द। मतलब आपने जो है वाक्यांश के लिए एक शब्द बताना है कि जो व्यक्ति अपने ही कुल का नाश करता है उसे क्या कहेंगे आप, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होगा, देखिए यहाँ पे आप बात करेंगे, आपके पास शब्द है कुलीन। कुलीन की यदि आप बात कर रहे हैं तो कुलीन जो शब्द रहा आपका वो क्या बोल रहा है भाई साहब, ये बोल रहा है आपका कि कुलीन मतलब जो अच्छे कुल में जन्म लिया हो जिसने, उसको बोलेंगे कुलीन, ठीक है। कूप मंडूक मतलब जो आपका कुएं में रहने वाला मंडू मेंढक है उसको क्या बोलेंगे, मंडूक, ठीक है। और विभीषण तो आपको पता ही है कि अपने घर, अपने जो दोस्त है, भाई है, उसका राज बताने वाला, दूसरे व्यक्ति को राज बताने वाला जो होता है उसे हम क्या बोलते हैं, विभीषण कहते हैं, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शन नंबर बी बचता है, ऑप्शन नंबर दो बचता है कुला कुलागार, ठीक है। कुलागार यहाँ पे हमारा सही उत्तर रहने वाला है भाई साहब। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जो इंद्रियों से ना जाना जा सके, ठीक है। अब जो इंद्रियों से ना जाना जा सके उसे हम क्या कहेंगे, जिसे आप इंद्रियों से नहीं जान सकते उसे आप क्या कहेंगे, अगोचर कहेंगे। और जो इंद्रियों से जाना जा सके उसे हम क्या कहेंगे, गोचर कहेंगे भाई। गम्य मतलब जहां पे आप जा सकते हैं, अगम्य मतलब जहां पे आप नहीं जा सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा ठीक, ऑप्शन नंबर चार आपका सही रहेगा, ये चीज आप ध्यान में रखिए, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, देखिए इसमें आपने बताना है कि दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यदि इसे प्रतिस्थापित करने की आवश्यकता नहीं है तो विकल्प किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है का चयन करें। आपके पास क्या है, इस कमरे में केवल दो लोग, एक लड़का और एक लड़की बैठे हैं, एक लड़की बैठे बैठे हैं। देखिए अब यहाँ पे क्या होगा, बैठी है।
यहाँ पे अगर आपने देखना है तो यहाँ पे क्या गड़बड़ी है वो देखिए। तो इसमें अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे जो गड़बड़ी रहेगी आपकी वो कहाँ पे है, इस वाले में है, ठीक है। अब मतलब इसे प्रतिस्थापित करना पड़ेगा आपको, क्योंकि कमरे में कितने लोग बैठे हैं, दो लोग बैठे हैं, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे तीन यहाँ पे ठीक रहेगा, एक लड़की बैठे हैं, एक लड़का और एक लड़की बैठे हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे बैठी लिखा हुआ है मतलब यहाँ पे लड़का भी है, इसके बारे में भी बताना है भाई आपने, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज आपने ध्यान में रखनी है, लड़का और लड़की बैठे हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट आ गया आपका निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है। देखिए यहाँ पे अगर आप बात करेंगे शुद्ध वर्तनी, तो देखिए इनमें से आपको कौन सा ठीक लग रहा है। देखिए हासिल, ऑप्शन नंबर एक ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पे हासिल आपका ठीक रहेगा। नेक्स्ट आपके पास जो है सुमति का विलोम क्या होगा। देखिए अल्पमति, प्रमति, कुमति या सम्मति। तो यहाँ पे जो आपका सही उत्तर रहेगा यहाँ पे क्या रहेगा, सुमति का कुमति। एक सुमति मतलब अच्छी बुद्धि और कुमति मतलब जिसकी नहीं है, ठीक भाई। नेक्स्ट, मुहावरे के सही युग्म का चयन करें। आग लगाना, लगना, धोखा देना, आंख दिखाना, सुख होना, आंख में चर्बी छाना, घमंड से चूर होना। देखिए आंख बिछाना, गुस्से में आना। देखिए आंख बिछाना मतलब आप किसी का इंतजार कर रहे हैं, गड़बड़ी है, ठीक है। आंख दिखाना, सुख मतलब आंख दिखाना मतलब आप डरा रहे हो किसी को, है ना। आग लगना, धोखा देना नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे ऑप्शन नंबर तीन ही ठीक बचता हमारे पास, आंख में चर्बी छाना मतलब घमंड से चूर होना। आप देख देखते होंगे लोगों को कि थोड़ा सा फेम मिलने के बाद या थोड़ा सा पैसा आने के बाद क्या हो जाता है, लोग जो हैं उनकी आंखों में दिख जाता है कि भाई साहब कुछ गड़बड़ चल रही है, ठीक है। एक इंसान मतलब कुछ टाइम पहले क्या था और कुछ टाइम बाद क्या हो जाता है, ठीक है। तो उसे क्या बोलते हैं, आंख में चर्बी छाना मतलब घमंड से चूर हो गया जी इंसान, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास, दिए गए वाक्य के किस भाग में त्रुटि है। वह तस्करी करते पकड़ा गया, करते वह तस्करी पकड़ा गया। यहाँ पे देखिए वह तस्करी करते पकड़ा गया। अब यहाँ पे क्या जो आपका सही उत्तर रहेगा वो क्या रहेगा, तो ऑप्शन नंबर, ठीक है, ये यहाँ पे सही रहेगा, ठीक है। यहाँ पे गड़बड़ी कहाँ पे है, ये वह तस्करी करते पकड़ा गया। नेक्स्ट, दिए गए वाक्य में वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है, ठीक है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं है, विकल्प को चुने। सरदार भगत सिंह ने फांसी पर चढ़ना पड़ा। ठीक है, अब देखिए कहाँ पे गड़बड़ी है। सरदार भगत सिंह ने फांसी पर चढ़ना पड़ा। अब आपको दिख रहा होगा चढ़ना पड़ा फांसी पर सरदार भगत सिंह ने। अब यहाँ पे ने नहीं होगा, क्या होगा? सरदार भगत सिंह को फांसी पर चढ़ना पड़ा, ऑप्शन नंबर, ठीक है, यहाँ पे ये चीज आपकी सही रहेगी। ठीक है, नेक्स्ट है, अब आपने बताना है कि पूजनीय गुरुजी आ रहे हैं। देखिए किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है, पूजनीय गुरुजी, पूजनीय गुरुजी। देखिए अब यहाँ पे वर्तनी की भी बात करेंगे, पूजनीय ऐसे नहीं लिखा जाता, ये गलत है, वर्तनी शुद्ध है। ठीक है, आपका जो सही उत्तर रहेगा वो क्या रहेगा? आपके पास सिर्फ शुद्ध वर्तनी वाला एक ही ऑप्शन है, वो है आपका ऑप्शन नंबर तीन, पूजनीय गुरुजी। अब ये जो वर्तनी है, वर्तनी में अशुद्धियां हैं, तो यहाँ पे ये भी गलत हो गया आपके। पूजनीय ऐसे लिखा जाएगा, ना कि इस प्रकार से या इस प्रकार से लिखा जाएगा। ठीक है, ये भी ध्यान रखिए शुद्ध वर्तनी का। पूजनीय बहुत बार पूछा जाता है। नेक्स्ट है, दिए गए वाक्य के किस भाग में त्रुटि है? इस समय बच्चे स्कूल को जा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या होगा? स्कूल होगा। ठीक है, तो इस समय जो बच्चे हैं वो कहाँ को जा रहे हैं? तो यहाँ पे इस समय बच्चे स्कूल को जा रहे हैं, तो यहाँ पे स्कूल ना हो करके क्या होगा? स्कूल होगा। तो ऑप्शन नंबर तीन में गड़बड़ी है, स्कूल को जा रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट, तीर का पर्यायवाची सर, शर, कर, ना। देखिए यहाँ पे अगर आप बात करेंगे तीर के पर्यायवाची की, तो यहाँ पे तीर का पर्यायवाची क्या आएगा? शर। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो यहाँ पे सही उत्तर रहने वाला है। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित प्रश्न दी, में दिए गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो मुहावरे का अर्थ को व्यक्त करता है। पौ बारह होना, देखिए पौ बारह का अर्थ जो है क्या होगा? पौ बारह होना हार जाना, खूब लाभ होना, प्रिय वचन बोलना, बहुत खुश होना। पौ बारह होना मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा ठीक रहेगा? देखिएगा, पौ बारह होना मतलब ऑप्शन नंबर दो, खूब लाभ होना। ठीक है, ऑप्शन नंबर कौन सा ठीक? दो ठीक। पौ बारह होना मतलब खूब लाभ होना। नेक्स्ट, रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। कश्मीर में विरोधियों का डैश था, कप, त्रास, विषाद या आतंक। ठीक है, क्या होगा भाई साहब यहाँ पे? तो कश्मीर में विरोधियों का क्या है? आतंक। क्या होगा? कश्मीर में विरोधियों का क्या है? आतंक है भाई साहब। नेक्स्ट, दिए गए शब्द का विलोम चुने। अस्वीकार, अस्वीकार का क्या होगा? अंगी, अंगीकार होगा, ठीक है, अनौदार्य होगा, अनुदाता होगा या उपका, अपकार होगा। देखिए यहाँ पे अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे जो आपका रहेगा, इसका जो सही उत्तर रहेगा क्वेश्चन नंबर चौदह का, वो क्या रहेगा? वो रहेगा आपका अंगीकार, ठीक है। अंगीकार मतलब स्वीकार करना, अंगीकार का मतलब क्या हुआ? स्वीकार करना, ठीक है। और अस्वीकार का मतलब क्या हुआ? जो स्वीकार ना की गई हो चीज, ठीक है। तो अंगीकार का मतलब हुआ स्वीकार करना, तो ये इसका अस्वीकार का क्या होगा? विलोम होगा, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर पंद्रह, रिक्त स्थान भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। यह भीख डैश भी, ये भीख डैश गुजार गुजर करता है, ठीक है, फेंक कर, मांग कर, देकर या बांट कर। अब देखिए फेंक कर गुजारा नहीं हो सकता, है ना, देकर गुजारा नहीं हो सकता, भीख देकर कौन गुजारा करेगा भाई, है ना, बांट कर, भीख मांग कर गुजारा कौन करेगा, ठीक है। तो आपका क्या होगा? भीख मांग कर या भीख मांग कर गुजर करता है, गुजारा करता है, ठीक है, गुजारा करता है। नेक्स्ट जो आएगा आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि नीचे दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए, विकल्पों में से चुनिए, दिए गए विकल्पों में से चुनिए जिसका मन में, जिसके मन में दया का अभाव हो, दया भाव, निर्द्वंद, ठीक है, दयावान या निर्दय। अब देखिए यहाँ पे बोला है कि जिसके मन में क्या नहीं है, दया का अभाव है भाई साहब, वो क्या होगा? निर्दय होगा। जिसके मन में क्या नहीं है, दया नहीं है, उसे आप क्या कहेंगे? निर्दय कहेंगे भाई साहब। क्या कहेंगे? निर्दय कहेंगे, है ना। नेक्स्ट है आपके पास, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे इसके स्थान पर क्या होगा ये, ठीक है, प्रामाणिक, प्रामाणिक, यहाँ पे शुद्ध वर्तनी वाला शब्द छांटिए, कौन सा होगा? ठीक है, यहाँ पे थोड़ी सी वर्तनी में शुद्धि रही है, ये ऑप्शन नंबर एक जो है आपका ठीक रहेगा, प्रामाणिक, ठीक है। यहाँ पे जो मात्रा रहेगी वो छोटी ई की रहती है, बड़े ई की मात्रा नहीं रहेगी इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर अठारह, दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द का चयन करें। विष्णु, विष्णु का जो आपने क्या बताना है, समानार्थी शब्द बताना, गोविंद, गिरीश, तपस या शंकर। यहाँ पे अगर आप बात करेंगे तो क्या होगा, विष्णु के जो पर्यायवाची रहने वाला वो क्या रहेगा, गोविंद, ठीक है, गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो। नेक्स्ट, रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। गंगा में प्रदूषण की डैश चिंताजनक है, उपस्थिति, मिलावट, विद्यमानता या घुलनशीलता। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जो सही उत्तर रहेगा वो क्या रहेगा आपका, देखिए गंगा में प्रदूषण की विद्यमानता जो है क्या है, चिंताजनक है। तो गंगा में प्रदूषण बढ़ता जा रहा है, उसमें वो चिंता का विषय है, क्योंकि गंगा एक, गंगा का पानी ऐसा पानी है जो कभी भी क्या नहीं होता है, खराब नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट, अच्छा मेरे को आप इस क्वेश्चन का जो है, इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको एक और क्वेश्चन देता हूँ कि गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी का दर्जा कब मिला था, ठीक है। गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी का दर्जा कब मिला था, ये मुझे आप कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट, दिए गए वाक्य में रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तो साधु माला घुमा रहा था, ठीक है। देखिए साधु माला घुमा रहा था, अब यहाँ पे जो है आपने यहाँ पे घुमा के जगह पे क्या रखना है, नचा, फेंक, चला या फेर। देखिए साधु माला क्या कर रहे थे, फेर रहे थे, ठीक है। क्या होगा, साधु माला फेर रहा था, फेर रहे थे। नेक्स्ट, अब ये जो आपके पास वाक्यांश है ये देखिएगा, मतलब आपके पास क्या है, अनुच्छेद है। विज्ञान के रथ पर चढ़ा हुआ संसार भटक कर किस रास्ते जा रहा है, इसका कुछ अंदाज इस बात से, इस इसका कुछ अंदाज इस बात से लगाया जा सकता है कि एक एक के स्थान पर डैश के प्रेमी जैसे धर्म को, है ना। अब 21 में आपने क्या बताना है, क्वेश्चन नंबर 21 है कि गद्यांश के रिक्त स्थान एक के लिए सार्वजनिक उपयुक्त शब्द होगा दर्शन, अध्यात्म, विज्ञान या कला। अब यहाँ पे देखिए कौन सा जो क्वेश्चन है वो, कौन सा जो पॉइंट है वो ठीक रहेगा। तो आ, लगाया जा सकता है कि विज्ञान के प्रेमी, ठीक है, क्या होगा ऑप्शन नंबर तीन, क्या हुआ कि इसका कुछ अंदाज इस बात से लगाया जा सकता है कि विज्ञान के प्रेमी जैसे धर्म को अंधविश्वास समझते हैं वैसे ही अब वे काव्य को, ठीक है। अब यहाँ पे क्या था, यहाँ पे रखा आपने विज्ञान, भाई साहब क्या रखा, विज्ञान। विज्ञान के प्रेमी जैसे धर्म को अंधविश्वास समझते हैं वैसे ही अब वे काव्य को अर्थ सभ्यों की डैश कहने लगे हैं। अब क्या कहने लगे हैं, शरारत, वाणी, महफिल या बुद्धि। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 22 का जो दो के स्थान पर पॉइंट जो आपका दूसरा रेखित स्थान है उसके स्थान पर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर दो क्या आएगा, वाणी। क्या आएगा, वाणी आएगा भाई साहब, वाणी कहने लगे हैं। सारे रेगिस्तान में दया माया और रूहानियत की जो थोड़ी बहुत डैश बची है, ठीक है, क्या बची है?
अब तीसरे के स्थान पर क्या आएगा? देखिए, संपदा, खुशहाली, हरियाली या नीलामी। यहाँ पे देखिए तीसरे में क्या आएगा? यहाँ पे क्या आया था आपका? वाणी आया था, है ना? क्या आया था? वाणी आया था। यहाँ पे क्या था? विज्ञान था। क्या था? विज्ञान था। अब यहाँ पे क्या आएगा? देखिए क्वेश्चन नंबर तेईस के तीसरे पॉइंट में क्या आएगा? तो यहाँ पे क्या आएगा भाई साहब? यहाँ पे आएगा आपका हरियाली। क्या आएगा? हरियाली। रूहानियत की जो थोड़ी बहुत हरियाली बची है उसका एक छोटा नखल न खालिस्तान भी उनकी बर्दाश्त के बाहर है, जो सच्चे हृदय से दुखी हो रहे हैं कि डैश, अब इस डैश, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आएगा? तो क्वेश्चन नंबर 24 में जो चौथा पॉइंट है आपका ये, यहाँ पे क्या आप इनमें से कौन सा शब्द आएगा वो बताइए। तो यहाँ पे कौन सा शब्द आएगा आपका? वो आएगा आपका ऑप्शन नंबर चार, बौद्धिक। क्या आएगा? बौद्धिक, ठीक है। नेक्स्ट आपका आएगा क्वेश्चन नंबर 25। ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन रहने वाला है। अगर आप वीडियो के इस एंड तक पहुंचे तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और 25 में से आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए वो भी बताइएगा। और मैंने आपको एक क्वेश्चन पूछा है कि गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी का दर्जा कब मिला, ये भी कमेंट में जरूर बताइएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो क्वेश्चन नंबर 25 का जो उत्तर रहेगा आपका वो क्या रहेगा? अब यहाँ पे क्या आया? यहाँ पे आया था बौद्धिक संपदा, है ना। क्या आया था? बौद्धिक संपदा। भाई साहब, युग में भी मनुष्य उषा और सितारों की ओर देखता हुआ अपने कीमती वक्त को क्यों बर्बाद कर रहा है? तो यहाँ पे क्या आएगा? वक्त आएगा भाई साहब। क्या आएगा? भविष्य, शरीर, वक्त, अतीत। अब यहाँ पे कीमती वक्त को क्यों बर्बाद कर रहा है? तो यहाँ पे क्या आया? ऑप्शन नंबर तीन ठीक हुआ, वक्त आया। तो ये थे हमारे आज के इस वीडियो के 25 क्वेश्चन। तो अगर आपने यहाँ यहाँ तक वीडियो को देखा तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए और आपकी जो भी प्रतिक्रिया है उसे ज़रूर बताइए। और मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में जल्द। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।